दोस्तों, हाल ही में मलेशिया के एयरफोर्स के टेंडर में South K0rea के द्वारा भारत को एक बड़ा झटका दिया जा चुका है। हालाँकि दोस्तों, ये टेंडर फ़िलहाल कंट्रोवर्शियल हो चुका है और एक तरीके से बताया जा रहा है कि इसे लेकर इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, लेकिन भारत के Tejas को फेवरेट मानने के बावजूद इस टेंडर में South K0rea के एफ़ ए फाइटर एयरक्राफ्ट को मलेशियन एयरफोर्स के द्वारा विजेता घोषित किया गया। और दोस्तों, अब बताया जा रहा है कि भारत की तरफ़ से डेवलप किया हुआ और एक हथियार को भी South K0rea के तरफ़ से टक्कर देने के लिए अपना खुद का हथियार का डेवलपमेंट किया गया। दोस्तों, ये हथियार है light combat helicopter Prachand. Report के मुताबिक South K0rea के तरफ़ से अपने हेलीकॉप्टर को मतलब light armed helicopter को भी तैयार कर लिया गया है और इन हेलीकॉप्टरों के मास प्रोडक्शन शुरू किया गया। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊँगा कि किस तरीके से South K0rea के ये light armed helicopter भारत के light combat helicopter को बड़ा चुनौती दे सकते हैं और आने वाले समय में भारत के लिए ये बड़ा नुकसान का कारण बन सकता है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। दोस्तों, भारत एक तरफ़ जहाँ पे अपने डिफेंस इक्विपमेंटों के एक्सपोर्ट को लेकर तैयारी कर रहा है तो वहीं पे भारत को बड़े झटके देने के लिए South K0rea की तरफ़ से भी तैयारी कर लिया गया है। ऑलरेडी लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्टों को South K0rea की तरफ़ से रॉयल मलेशियन एयरफोर्स के टेंडर में एक झटका दिया जा चुका है और दोस्तों माना जा रहा है कि अब South K0rea का नेक्स्ट टारगेट है India के light combat helicopter. रिपोर्ट के मुताबिक South K0rea की तरफ़ से अपने हल्के वज़न के हमला कर सकने वाले एयरक्राफ्ट मतलब light armed helicopter को लेके एक बड़ा तैयारी किया गया है और South K0rea अब इन हेलीकॉप्टरों के प्रोडक्शन को और तेज रफ्तार करना चाहता है। South K0rea की तरफ़ से हाल ही में ही करीबन 5.75 trillion won या फिर कहे तो 4.3 बिलियन डॉलर के एक Plan को आगे बढ़ाते हुए एयरक्राफ्टों के मास प्रोडक्शन शुरू करने का बात कहा गया है, जिसके ऊपर संभावित आने वाले कुछ महीनों के अंदर काम भी शुरू हो जाए। तो South K0rea के जो डिफेंस एक्विजिशन प्रोग्राम एडमिनिस्ट्रेशन मतलब डीएपीए है, उसके तरफ़ से जानकारी दिया गया है कि इस प्रोजेक्ट को लेकर डिफेंस प्रोजेक्ट प्रमोशन कमेटी की तरफ़ से भी अप्रूवल दिया गया है और ये जो light armed helicopter है, इसके प्रोडक्शन साल 2031 तक कंटिन्यू किया जाएगा। South K0rea बड़े मात्रा में इन हेलीकॉप्टरों को अपने डोमेस्टिक नीडों को देखते हुए भी प्रोड्यूस करेगा और रिपोर्ट के मुताबिक इन हेलीकॉप्टरों का इस्तेमाल करके 500 एमडी और AH-1S cobra attack हेलीकॉप्टरों को रिप्लेस किया जाएगा। और दोस्तों, South K0rea की तरफ़ से ये अनाउंसमेंट भारत की तरफ़ से अपने बेड़े में पहले light combat helicopter प्रचंड को शामिल करने के एक महीने के बाद आया, जिसे कि अब एक तरीके से भारत के light combat helicopter प्रचंड के काउंटर पार्ट के रूप में देखा जा रहा है। और दोस्तों, ये भी माना जा रहा है कि शायद South K0rea भारत की तरफ़ से इन हेलीकॉप्टरों को export market में उतारने को लेकर भी कॉम्पिटिशन करेगा। हालाँकि दोस्तों, South K0rea के light armed helicopter के मुकाबले में अगर light combat helicopter को देखा जाए तो इसमें कई तरीके के सिग्निफिकेंट एडवांटेज है, जिनमें कि ये दुनिया का एकमात्र ऐसा हेलीकॉप्टर है जो 5000 मीटर के ऊंचाई में स्थित एयरबेस या फिर कहे तो लैंडिंग स्ट्रिप के ऊपर लैंड कर सकता है और वहाँ से फिर हथियारों को कैरी करके टेक ऑफ़ भी कर सकता है। साढ़े छह हज़ार मीटर के ऊंचाई तक जा सकने वाला ये दुनिया का एकमात्र अटैक हेलीकॉप्टर है और इस तरीके का क्षमता ना ही South K0rea के light armed helicopter के पास है और ना ही दुनिया के किसी अन्य भारी भरकम या हल्के वज़न के हेलीकॉप्टर के पास है। फ़िलहाल दोस्तों, अगर दोनों हेलीकॉप्टरों को देखा जाए तो दोनों में काफ़ी अधिक अंतर है। हालाँकि दोनों ही एक मिलिट्री आर्म्ड हेलीकॉप्टर है और दोनों को ही हल्के वज़न के हेलीकॉप्टर के रूप में देखा जाता है, लेकिन South K0rea के ये light armed helicopter को अगर देखा जाए तो इसे Airbus helicopters H one के बेस पे South K0rea की तरफ़ से डिज़ाइन और डेवलप किया गया है, जो कि एक लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर है, उसे खाली हथियारों से लैस किया गया है। जबकि भारत के Light Combat Helicopter प्रचंड को अगर देखा जाए तो ये संपूर्ण रूप से इंडिजीनियस डिज़ाइन है और ये दोस्तों इसके डिज़ाइन के समय से ही इसमें इस बातों को ध्यान में रखा गया है कि इसे एक आर्म्ड हेलीकॉप्टर के रूप में बनाया जाएगा। दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो South K0rea के इन हेलीकॉप्टरों को एक बेसिक डिज़ाइन के बेस पे जहाँ पे तैयार किया गया है तो वहीं पे भारत के Light Combat Helicopter में कॉम्पोजिट मटेरियल से शुरू करके हेलीकॉप्टरों के रडार सिग्नेचर को कम करने के लिए हेलीकॉप्टरों को मॉडिफाई किया गया है। और दोस्तों, अगर बाकी अंतरों को देखा जाए तो Light Combat Helicopter तैयार है और इसके प्रोडक्शन भी जहाँ पे शुरू हो रहा है तो वहीं पे इन हेलीकॉप्टरों को इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में शामिल भी किया जा चुका है, जबकि South K0rea के light armed helicopter अब तक तैयार नहीं है और इसका केवल मात्र फ़र्स्ट फ़्लाइट को अंजाम दिया गया है और रिपोर्ट के मुताबिक अंडर डेवलपमेंट है और केवल मात्र अब तक तीन ही प्रोटोटाइपों का निर्माण किया गया है। मतलब अभी भी हेलीकॉप्टरों के क्लियरेंस बाकी है और इसके बाद इसके प्रोडक्शन शुरू किया जाएगा। पर दोस्तों, South K0rea जिस तरीके से तैयारी कर रहा है, इसमें साफ़ साफ़ लग रहा है कि South K0rea South East Asia के देशों के आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए अपने हथियारों का डेवलपमेंट कर रहा है, जबकि भारत भी अपने हथियारों के export market को एक्सपैंड करने के लिए साउथ ईस्ट एशिया के कंट्रियों की तरफ़ फोकस कर रहा है। ऐसे में दोस्तों, साउथ ईस्ट एशिया के जिन देशों को पहाड़ी एरिया में हेलीकॉप्टरों का इस्तेमाल का आवश्यकता होगा तो वो देश ऑब्वियसली भारत के लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टरों की तरफ़ ही फोकस करेगा, लेकिन अगर किसी एक देश को हाई ऑल्टीट्यूड में हेलीकॉप्टरों के ऑपरेशनल की कैपेबिलिटी का आवश्यकता नहीं है तो शायद यहाँ पे दोनों देशों के इन हेलीकॉप्टरों के बीच में घमासान हो। हालाँकि दोस्तों, इसके अलावा एक बहुत बड़ा फैक्टर ये भी है कि इन हेलीकॉप्टरों में किसका प्राइस कितना होगा और कौन कितने लुभानीय ऑफ़र के साथ अपने कस्टमर को लुभा सकेगा। South K0rea की तरफ़ से मलेशियन एयरफोर्स के टेंडर में जिस तरीके से लॉबिंग और किकबैक्स का सहारा लेते हुए एयरक्राफ्टों के डील को अपने पक्ष में किया गया, उसे देखते हुए तो यही लग रहा है कि आने वाले समय में हेलीकॉप्टरों के डीलों में भी South K0rea की तरफ़ से इसी तरीके से काम किया जाएगा, जबकि दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो ऐसा काम लॉन्ग टर्म में नहीं चलता है। और दोस्तों, हाल ही में रिपोर्ट ये भी आया है कि रॉयल मलेशियन एयरफोर्स की तरफ़ से South K0rea के एयरक्राफ्टों को चुने जाने के कारण को देखते हुए एक इन्वेस्टिगेशन भी चल रहा है। अब दोस्तों, चलिए इन दोनों हेलीकॉप्टरों के बारे में हम थोड़ा और डिटेल में जानते हैं। भारत के जो Light Combat Helicopter प्रचंड है, ये असल में एक अटैक हेलीकॉप्टर है, जिसका निर्माण का काम हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ़ से किया गया है। और दोस्तों, ये हेलीकॉप्टर अपना फ़र्स्ट फ़्लाइट 29 मार्च 2010 में भरा था। साल 2021 में ही इसे इंट्रोड्यूस कर लिया गया है और फ़िलहाल इसके लिमिटेड सीरीज़ प्रोडक्शन को डिप्लॉय किया गया है। हेलीकॉप्टरों का निर्माण इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स के आवश्यकताओं को ध्यान में रख के किया गया है और अब तक करीबन 11 हेलीकॉप्टरों का निर्माण किया जा चुका है, जिनमें चार टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन वर्जन है, जबकि सात एलएसवी मतलब लिमिटेड सीरीज़ प्रोडक्शन वर्जन है। दोस्तों, इन सात हेलीकॉप्टरों में से जहाँ पे चार हेलीकॉप्टरों का डिलीवरी इंडियन एयरफोर्स को किया गया है तो वहीं पे बाकी के तीन हेलीकॉप्टर इंडियन आर्मी को दिया गया है। कुल मिला के ऑर्डर के मुताबिक टोटल अब तक पंद्रह हेलीकॉप्टरों का ऑर्डर मिल चुका है, जिनमें दस हेलीकॉप्टर इंडियन एयरफोर्स के लिए और पाँच हेलीकॉप्टर इंडियन आर्मी के लिए है। जबकि ये भी बताया जा रहा है कि कुल मिला के एक हेलीकॉप्टरों का ऑर्डर दिया जाना है, जिनमें पैंसठ हेलीकॉप्टर इंडियन एयरफोर्स के लिए होगा, जबकि 95 हेलीकॉप्टर इंडियन आर्मी के लिए होगा। दूसरी तरफ़ अगर South K0rea के light armed helicopter को देखा जाए तो दोस्तों ये भी एक मिलिट्री आर्म्ड हेलीकॉप्टर है। हेलीकॉप्टर को यूरोकॉप्टर ईसी वन के बेस पे बनाया गया है और एक एग्रीमेंट के अंतर्गत एयरबस हेलीकॉप्टर के तरफ़ से South K0rea को इन हेलीकॉप्टरों को मैन्युफैक्चर करने के लिए साल 2015 में अनुमति दिया गया था। उसके बाद इन हेलीकॉप्टरों के बेस पे South K0rea के तरफ़ से ये क्लोज एयर सपोर्ट हेलीकॉप्टरों के निर्माण का काम शुरू किया गया ताकि अपने बेड़े के पुराने हो चुके कोबरा हेलीकॉप्टरों को रिटायर्ड किया जा सके। हेलीकॉप्टरों के मैन्युफैक्चरिंग का काम साउथ कोरियन एरोस्पेस इंडस्ट्री और एयरबस हेलीकॉप्टर की तरफ़ से किया जा रहा है, जबकि बताया जाता है कि इसका डिज़ाइन में भी कोरियन एरोस्पेस इंडस्ट्री और एयरबस का भूमिका था। हेलीकॉप्टर ने 4 जुलाई 2019 में अपना पहला उड़ान भरा और रिपोर्ट के मुताबिक फ़िलहाल ये हेलीकॉप्टर अंडर डेवलपमेंट है। हेलीकॉप्टर को रिपब्लिक ऑफ़ कोरियन आर्मी के आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है और दोस्तों अब तक इसके तीन प्रोटोटाइपों का ही निर्माण हुआ है। ये हेलीकॉप्टर साउथ कोरियन आर्मी के या फिर एयरफोर्स के बेड़े में कितने संख्या में शामिल किया जाएगा या कितना ऑर्डर दिया जाएगा इसके बारे में अब तक कोई जानकारी नहीं है। दोस्तों हेलीकॉप्टर के अगर बाकी फीचर्स को देखा जाए तो आपके जानकारी के लिए बता दूँ, भारत के light Combat Helicopter को फ्लाई करने के लिए दो क्रू मेंबर का आवश्यकता होता है और ये जो हेलीकॉप्टर है इसका लंबाई करीबन 15.8 मीटर मतलब 51 फीट 10 इंच और विंग स्पैन करीबन 4.6 मीटर मतलब 15 फीट 1 इंच है। हेलीकॉप्टर का हाइट 4.7 मीटर मतलब 15 फीट 5 इंच है तो वहीं पे इसके एम्प्टी वेट 2250 किलोग्राम और मैक्सिमम टेक ऑफ़ वेट करीबन 5800 किलोग्राम है। हेलीकॉप्टर के पेलोड क्षमता करीबन 1750 किलोग्राम के आसपास है। South K0rea के light armed helicopter को देखा जाए तो इससे भी फ्लाई करने के लिए दो क्रू मेंबर का आवश्यकता होता है। इस हेलीकॉप्टर का लंबाई 14.6 मीटर मतलब 47 फीट 9 इंच है तो वहीं पे हाइट इसका 4.35 मीटर मतलब 14 फीट 3 इंच है। और दोस्तों, इससे आप लोगों को अंदाज़ा लग गया होगा कि South K0rea के जो हेलीकॉप्टर है, ये भारत के Light Combat Helicopter से सामान्य छोटा है। वहीं पे South K0rea के हेलीकॉप्टर के अगर एम्प्टी वेट को देखा जाए तो ये करीबन 3400 किलोग्राम है और मैक्सिमम टेक ऑफ़ वेट 4920 किलोग्राम है। हालाँकि इसके पेलोड के बारे में कोई जानकारी नहीं दिया गया है। और वज़न को अगर देखा जाए तो South K0rea के जो light armed helicopter है, ये एम्प्टी वेट के मामले में जहाँ से भारत के हेलीकॉप्टर से अधिक भारी है तो वहीं पे मैक्सिमम टेक ऑफ़ वेट के मामले में ये Light Combat Helicopter के मुकाबले में हल्का है, जिसका सिंपल मतलब ये है कि इसका जो स्ट्रक्चर है यह काफ़ी अधिक भारी है, जबकि दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो इसके पेलोड क्षमता जो है वो भारत के Light Combat Helicopter से कम होगा, जिस कारण इसके मैक्सिमम टेक ऑफ़ वेट कम है। हेलीकॉप्टर में इस्तेमाल होने वाले इंजन को अगर देखा जाए तो भारत के हेलीकॉप्टर में दो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड टर्बोमेका शक्ति one H one turboshaft engine का इस्तेमाल हुआ है, जिनमें से हर एक इंजन का क्षमता 1000 से लेकर 1500 किलोवाट या फिर कहते हो 1400 से लेकर 2000 हॉर्स पावर तक है। South K0rea के light armed helicopter में भी दो इंजन का इस्तेमाल हुआ है और फ़िलहाल इस इंजन के स्पेसिफिकेशन तो नहीं बताया गया है, लेकिन रिपोर्ट के मुताबिक इनमें से हर एक इंजन का क्षमता करीबन 1024 हॉर्स पावर के आसपास होगा। मतलब भारत के हेलीकॉप्टरों में इस्तेमाल होने वाले इंजन के मुकाबले में South K0rea के लाइट आर्म्ड हेलीकॉप्टरों में इस्तेमाल होने वाला इंजन काफ़ी कम पावर जनरेट कर सकेगा। वहीं पे दोस्तों हेलीकॉप्टर के अगर रोटेटर के डायमीटर को देखा जाए तो प्रचंड हेलीकॉप्टर के रोटेटर का डायमीटर करीबन 13.2 मीटर या फिर कहे तो 43 फीट 4 इंच है। और light armed helicopter के रोटेटर का डायमीटर करीब करीब 12.6 मीटर या फिर 41 फीट 4 इंच के आसपास है। मतलब इसका रोटेटर भी भारत के हेलीकॉप्टर के रोटेटर के मुकाबले में छोटा है। हेलीकॉप्टरों के अगर परफॉर्मेंस को देखा जाए तो light combat helicopter अधिकतम 268 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार में जहां पे उड़ान भर सकता है, तो वहीं पे इसका रेंज 550 किलोमीटर और एंड्योरेंस करीबन तीन घंटा 10 मिनट है। सर्विस सीलिंग मतलब ऊंचाई में जाने का क्षमता 6500 मीटर या फिर कहे तो 21,300 फीट है, तो वहीं पे रेट ऑफ क्लाइंब मतलब ऊपर की तरफ चढ़ने का रफ्तार 12 मीटर पर सेकंड या फिर कहे तो 2400 फीट पर मिनट है। South K0rea के light armed helicopter के अधिकतम रफ्तार 243 किलोमीटर पर आवर और रेंज करीबन 857 किलोमीटर है। इसके फेरी रेंज करीबन 985 किलोमीटर बताया जा रहा है, जबकि इसके सर्विस सीलिंग 4527 मीटर मतलब केवल मात्र 15,000 फीट है। Rate of climb 8.9 metre per second है, मतलब 1750 फीट पर मिनट है। और दोस्तों इसका सिंपल मतलब यह है कि स्पीड के मामले में ये हेलीकॉप्टर भारत के हेलीकॉप्टर से पीछे है, लेकिन रेंज के मामले में थोड़ा आगे है। सर्विस सीलिंग के मामले में मतलब ऊंचाई में जाने का क्षमता के मामले में भी ये हेलीकॉप्टर काफी पीछे है, तो वहीं पे रेट ऑफ क्लाइंब मतलब ऊपर में चढ़ने का रफ्तार के मामले में भी ये हेलीकॉप्टर पीछे है। दोस्तों हथियारों को देखा जाए तो भारत के light combat helicopter में चार हार्ड पॉइंट है, जिसके सहारे ये 1750 किलोग्राम के हथियार और अन्य वस्तुओं को कैरी कर सकता है। इन हार्ड पॉइंटों में चार सेट में बारह बारह करके मतलब टोटल 48 लेजर गाइडेड रॉकेट या फिर कहे तो चार सेट में दो दो करके टोटल आठ Mistral air to air missile लगाया जा सकता है। इसके अलावा चार सेट में चार चार करके ध्रुवास्त्र जैसे टोटल 16 एंटी टैंक गाइडेड मिसाइलों को भी लगाया जा सकता है। ये हेलीकॉप्टर प्रिसीजन गाइडेड म्यूनिशन मतलब दो H S L D two fifty bomb से भी लैस हो सकता है। इसके अलावा क्लस्टर म्यूनिशन गाइडेड बॉम्ब और प्री फ्रेगमेंटेड बॉम्ब्स को भी इसमें लगाया जा सकता है। इसके अलावा हेलीकॉप्टर में ग्रेनेड लॉन्चरों को भी लगाया जा सकता है। जबकि light combat helicopter के जो प्रमुख हथियार है वो है इसके चिन माउंटेड 20 मिलीमीटर के कैनन जो कि थेल्स के टॉरेट के साथ है। और दोस्तों बताया जाता है कि ये जो गन है ये हेलमेट माउंटेड डिस्प्ले के साथ जुड़ा हुआ है, मतलब पायलट जिस तरफ अपने सिर को घुमाएंगे गन उस तरफ निशाना लगा सकेगा। South K0rea के हेलीकॉप्टर में हथियार के रूप में 20 मिलीमीटर के गन का इस्तेमाल किया गया है और ये एक तरीके के रोटरी कैनन है। जबकि अन्य हथियार के रूप में इसमें चार एयर टू ग्राउंड मिसाइलों को लगाया जा सकता है, मतलब दोनों तरफ दो दो मिसाइल या फिर दो सेवन शॉट रॉकेट लॉन्चरों को लगाया जा सकता है जो कि हाइड्रा सेवन रॉकेट कह के बताया जा रहा है। इसके अलावा दोस्तों इन हेलीकॉप्टरों के पास भारी भरकम या फिर कहे तो एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल जैसे हथियारों को कैरी करने का ना क्षमता है और ना ही ये जो हेलीकॉप्टर है ये एयर टू एयर मिसाइलों को कैरी कर सकेगा। मतलब किसी देश को अगर लिमिटेड पावर के साथ हेलीकॉप्टरों का आवश्यकता होगा तो ऑब्वियसली South K0rea के इन हेलीकॉप्टरों को चुना जा सकता है, लेकिन कोई देश अगर ताकतवर हल्के वजन के हेलीकॉप्टरों को हासिल करना चाहता है और वो भी एपाचे जैसे हेलीकॉप्टरों के हथियारों के साथ, तो उन देशों के लिए भारत के light combat helicopter एक प्रमुख चॉइस होगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।